क्योंकि बैलेंस्ड होती है एकदम, तुला होती है ना, बिल्कुल एकदम से दोनों पलड़े बिल्कुल बैलेंस्ड। तो ये शत्रुता इनके ज्यादा ये होते नहीं है, किसी से शत्रुता रखते नहीं है। अगर शत्रु हैं भी तो कोई मतलब ये लोग उनकी विशेष परवाह नहीं करते, कोई टेंशन नहीं लेते, हैं तो हैं, अपनी शत्रुता अपने पास रखें, इस तरीके का इनका विचार होता है। ये किसी को शत्रु ज्यादातर नहीं समझते। हर बृहस्पतिवार को विष्णु सहस्त्र नाम का आप पाठ करें, भगवान को पीले फल फूल अर्पण कर दें, जरूरतमंद लोगों में पीले मीठे चावल बांट दें। सारे तुला राशि वालों के शत्रु विघ्न बाधाएँ समाप्त हो जाएँगी। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के लोग जो होते हैं इनके काफी गुप्त शत्रु पाए जाते हैं। अगर ये लोग किसी से शत्रुता करते हैं तो कभी ना कभी उस व्यक्ति विशेष से जरूर बदला लेते हैं, यानी कि बड़े छुपे रुस्तम होते हैं ये। क्या करें उपाय? हर मंगलवार को हनुमान जी को 11 लाल गुलाब के फूल या गुड़हल के फूल अर्पण कर दें और हनुमान कवच का पाठ करें। हर तरीके की शत्रुता आप भूल जाएँगे और अपने शत्रुओं से मित्रतावत व्यवहार करेंगे और आपके शत्रु भी आपको मित्र समझने लगेंगे। आते हैं धनु राशि की तरफ। धनु राशि के लोग खुद लड़ाई झगड़ा करके शत्रु पैदा करते हैं, अकारण ही उलझते हैं सबसे। इनके कोई शत्रु अमूमन होते नहीं हैं, या फिर होते हैं तो बहुत लंबी ये शत्रुता निभाते हैं, यानी किसी बात को पकड़ते हैं तो बहुत दूर तक खींच के लेकर जाते हैं। क्या करें उपाय धनु राशि वाले? हर शुक्रवार को भगवान शिव को एक सफेद जनेऊ और सफेद फूल अर्पित कर दें। सफेद मिठाई भगवान भोलेनाथ को भोग लगाकर छोटे बच्चों में बांट दें, सारी शत्रुता खत्म हो जाएगी। अकारण मन के वाद विवाद खत्म होंगे और भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद भी आपको जरूर मिलेगा। मकर राशि, मकर राशि के लोग इनके ना तो ज्यादा मित्र होते हैं और ना ही ज्यादा शत्रु होते हैं, ज्यादातर सम रहना पसंद करते हैं। अगर शत्रु होते भी हैं तो ये अपने दिमाग से उन्हें परास्त कर डालते हैं। क्या करें मकर राशि वाले कभी इस प्रॉब्लम में फंस जाएँ तो? हर बुधवार को भगवान कृष्ण को तुलसी दल आप जरूर अर्पित करें, यह बहुत आपके लिए शुभ रहेगा। और ओम मंत्र की ध्वनि या तो 108 बार सुने या फिर ओम मंत्र का उच्चारण आप रात्रि में या साय काल प्रदोष काल में 108 बार उच्चारण करें, बहुत आपको लाभ होगा। हर तरीके से मन की विघ्न बाधा दूर होगी, आप स्वस्थ महसूस करेंगे अपने आप को और जो आपके शत्रु होंगे वो आपसे मित्रता व्रत व्यवहार करने लगेंगे। कुंभ राशि की ओर आते हैं। कुंभ राशि के जो लोग होते हैं इनके शत्रु जरा कम ही होते हैं।
क्योंकि छठे भाव का स्वामी इनका चंद्रमा होता है। जो शत्रु होते भी हैं तो वो कभी-कभी बहुत शक्तिशाली हो जाते हैं, इन्हें नुकसान पहुंचाने का हर संभव प्रयास करते हैं। तो क्या करें कुंभ राशि के सभी लोग अपने शत्रुओं से निजात पाने के लिए? हर सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ को जल और मिश्री अर्पित कर दें। चाहे तो एक चांदी का लोटा लें, उसमें जल भरें, उसमें थोड़ा सा मिश्री डालकर शिवलिंग का अभिषेक करें। चाहे तो प्लेन यानी कि सादा जल अर्पण कर दें, उसके बाद भगवान भोलेनाथ को मिश्री अर्पण कर दें। जैसा आपको अच्छा लगे वैसा करिए। आप ऐसा करने से अपने आप को शत्रुओं से सुरक्षित महसूस करने लगेंगे। एक काम और करना है, शाम के समय शिवाष्टक का पाठ एक बार जरूर कर लीजिएगा। ऐसा करने से भोलेनाथ की कृपा से सारे शत्रु जो हैं वो एकदम से शांत हो जाएंगे। अब आते हैं मीन राशि यानी कि पाइसिस की तरफ। मीन राशि के लोग शत्रुता और मित्रता दोनों बहुत दिन तक नहीं रख पाते हैं। मित्रता होगी ज्यादा दिन निभा नहीं पाएंगे, शत्रुता होगी तो भी थोड़े दिन बाद भूल जाएंगे। तो इनकी मित्रता और शत्रुता जो है वो आती जाती रहती है, यानी कि ये सब चलता रहता है। क्या करें उपाय मीन राशि वाले लोग इस सब झंझटबाजी से, इस टेंशन से बचने के लिए? हर दिन भगवान सूर्य नारायण को जल में रोली, गुड़ और लाल फूल डालकर अर्घ दें। अर्घ देते समय तीन प्रदक्षिणा आप कर लें। घृणी सूर्याय नमः, ओम आदित्याय नमः, ओम प्रभाकराय नमः मंत्र का जाप करें और सूर्याष्टक का पाठ करें। आदिदेव नमस्तुभ्यं प्रसीद मम भास्कर दिवाकर नमस्तुभ्यं प्रभाकर नमस्तुते। हो सके तो कुशा के आसन पर या लाल आसन पर बैठकर या खड़े होकर सूर्यदेव के समक्ष खड़े होकर आप ये पाठ करें।